हेल्दी रहने के पंद्रह तरीके। नंबर एक, ब्लड शुगर लेवल को स्थिर करने और अगले भोजन में आपको अधिक खाने से बचाने के लिए मिड मील महत्वपूर्ण होता है। इसलिए आप भी इस समय के दौरान दही, बेरी पारफेट, अंकुरित मूंग, नारियल और नट्स आदि ज़रूर खाएं। नंबर दो, घास पर नंगे पैर चलना, आउटडोर मील लेना, यह आपको अपने आसपास से जुड़ने में मदद करता है और आप जो भोजन कर रहे हैं उसके बारे में अधिक ध्यान रखते हैं। साथ ही नंगे पैर चलने से आपको तनाव दूर करने और आँखों की रोशनी में सुधार करने के साथ-साथ सूजन कम करने में मदद मिलती है। नंबर तीन, गुड फैट वाले फल इंसुलिन स्पाइक्स को कम करने में मदद करते हैं और आपको लंबे समय तक भरा हुआ रखते हैं, इसलिए इसे अपनी डाइट में शामिल करें। नंबर चार, दाल, रोटी और चावल में शुद्ध घी को डाइट में शामिल करना आंत में चिकनाई का काम होता है और कब्ज से राहत मिलती है। नंबर पाँच, घर का बना खाना बेहद फ़ायदेमंद होता है क्योंकि यह आपको भोजन के साथ संबंध बनाने की अनुमति देता है और एक ही बार में आपकी सभी पांच इंद्रियों का उपयोग करता है। नंबर छः, हरी सब्जियों का जूस पीने से आपके फाइबर का सेवन बढ़ता है। इससे ब्लड शुगर लेवल और कोलेस्ट्रॉल लेवल नियंत्रित रहता है। हरी पत्तेदार सब्जियों में पाए जाने वाला vitamin K healthy blood vessels को बनाए रखने, हार्ट की समस्याओं के जोखिम को कम करने और उम्र बढ़ने के साथ हड्डियों के नुकसान को रोकने सहित कई स्वास्थ्य लाभों से जुड़ा है। नंबर सात, हाथों से भोजन करने से आपका संबंध भोजन से जुड़ता है और सकारात्मकता विचारों में वृद्धि होती है। नंबर आठ, प्राकृतिक चीनी के साथ रिफाइंड चीनी को बदलने से आपकी कमर के आसपास का फैट कंट्रोल में रहता है और अन्य सूजन संबंधी बीमारियां जैसे पीसीओ, आईबीएस दूर रहती हैं। नंबर नौ, बिना किसी अपराध बोध के प्रत्येक भोजन का आनंद लें, क्योंकि कैलोरी और भोजन के वजन के बारे में चिंता करने के लिए आम जीवन बहुत बड़ा है। नंबर दस, आपकी दैनिक नमक की खपत एक ग्राम से अधिक नहीं होनी चाहिए। अपना भोजन तैयार करते समय कम नमक डालें। सोया सॉस जैसे उच्च सोडियम मसालों की मात्रा को सीमित करें जो आप अपने खाद्य पदार्थों में शामिल करते हैं और नमकीन स्नैक्स से बचें। अपनी डाइट में सोडियम की मात्रा कम करने से हाई ब्लड प्रेशर का खतरा कम हो जाता है। नंबर ग्यारह, दिन में आठ गिलास पानी पीना याद रखें। आपका शरीर 80 प्रतिशत पानी से बना है और पानी कब्ज़ को दूर करने और इम्यूनिटी और त्वचा के स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है।
नंबर बारह, हफ्ते में कम से कम 150 मिनट एक्सरसाइज या हफ्ते में कम से कम पाँच दिन 30 मिनट एक्सरसाइज करने का प्रयास करें। चाहे वह टहलना हो, जॉगिंग करना हो, स्विमिंग हो या घर पर पिलेट्स वर्कआउट करना हो, लक्ष्य शारीरिक रूप से एक्टिव रहना है। नंबर तेरह, नींद और इम्यून सिस्टम के बीच एक मजबूत संबंध है। जब आप सो रहे होते हैं तो सात से नौ घंटे की नींद आपके शरीर को हेल्दी और मजबूत बनाती है। अच्छी नींद आपके शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के लिए बेहद ज़रूरी है। नंबर चौदह, अपने हाथों को बार बार साबुन और पानी से धोना या अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइज़र का उपयोग करना इन्फेक्शन के प्रसार को रोकने का एक सरल लेकिन प्रभावी तरीका है। नंबर पंद्रह बार बार और लंबे समय तक धूप में रहने से त्वचा कैंसर का खतरा बढ़ जाता है। लंबे समय तक धूप में रहने से बचें और जब बाहर हों तो सनस्क्रीन और लंबी बाजू के कपड़ों से खुद को सूरज की किरणों से बचाना सुनिश्चित करें। दोस्तों, उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। इस वीडियो को अपने दोस्तों और अपने परिवार के साथ शेयर ज़रूर करें और इसी तरह की जानकारी वाली वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।